हेलो फ्रेंद्स वेल्कम तो यार यूट्यूब चैनल इंगलिश फैमिली 87 सो एस तो पिछली वीडियो दे विच्चाप्पाने डी यूलेसस अपनी पोईम है एस दे लॉंग कॉश्चन एडे व आपकरेने ते एस वीडियो दे विच्चाप्पाने एस पोईम दे रेफरेंस तू दे कांटेक्स्त जड़े ओपा दिखाँगे सो अपतो पहले देखो फस्ट स्टैंजा सो स्टैंजा तुसी लिख लेना है एस दे वर्ड मीनिंग भी मैं लिखेने ओवी तुष्टेंचाद नोट कर लेना है आपा सिर फैना दे कांटेक्स्त दे एक्स्पलेशने एस अल्फरड टैनिस दी जड़ी पोइम लिखी हुई है उस दे विच्छो ले गया है मतलब है यह ता स्टेंजा इडियन लाइन इस ने एट इस अफेमस ड्रामेटिक मोनोलोग मैं पहला मी दस ऐसी जदों एक ही करेक्टर को या अपने बारे को गल अपनी दसदा जान दा है किसे प्ले दे विच्छ या किसे पोइम दे विच्छ उसनों मोनोलोग बोल देने Ulysses himself is speaking and expressing his feelings येटा Ulysses है ओ खुद अपने feelings दे एक्सप्रेस कर दे अपनी इस पोइम दे विच्छ Ulysses was the king of Ithaka, Ithaka दा king सीगा, he fought in the Trojan War, एस Trojan War दे विच्छ लाइ लड़या सीगा He returned to his kingdom Ithaka after 20 years, 20 साल लाँ बाद पठक दे पठक दे हो अपने Ithaka बाप सा अपने kingdom आया सीगा But he did not want to sit idle at home, परो करें बेला नहीं बिठना चौन्दा सीगा He longed, wished for distant travel once again, दोबारा फेर हो, यात्रा यड़ी हो, करना चौन्दा सीगा, लंभी यात्रा He wanted to gain more and more knowledge, वद तो बद नौलज यड़ी हो प्राप्त करना चौन्दा सीगा So he asked his fellow mariners, अपने साथी यड़े मला सीगे, उनना उसने केहा, to get ready to go on a fresh vaj के अपन दोबारा फेरिक fresh vaj यड़ी होसते, अपने चाल दिया That it is totally wasted of time and energy to stay at home idly जे करकर यह आपा बेल ले बैठ दिया, ताहे totally wasted है, कहने समें दी आते energy दी He doesn't want to live an idle life with his old wife He thinks that there is no pleasure in ruling life He doesn't want to rule over the people of Varan, Rocky, Eastland of Ithaka Ithaka दे मतलब बंजड खेतां वाले, Rocky, चटानन वाले, Eastland सी, तर्थी सी उस देड़े लोक सी, उनना प्रोहो रूल करना नहीं चौनदा सी गा He feels that, ओ ए फील कर दा है, that the people of Ithaka जेड़े इथाका दे लोक ने, will not be able to understand the laws and plans made by him कि जेड़े उस द्वारा, जेड़े laws, कनून ते, जेड़े मतलब बनाए जानगे, प्लान बनाए जानगे, जेड़े लोक ने इतहका दे, ओहो एस गल नो नहीं समझेंगे They are living like beasts ओगे जानबरा दी तना रहें देने So, they cannot understand his high ideas ता इस करके ओहो ओस देड़े है, high ideas ने उनन ओहो नहीं समझे सकनगे And अगे देखो, second stanza, ये तुसी लिख लेना है अगेस दा context टाइडा, same as previous, मतलब के पिछला, same हो ही करांगे, अप्मा explanation देख देख देया इनना लेना दे विच्चे यूलेसस कहना है, he cannot live a life without any activity कहना बिना किसे activity तो बेली life है ये रहा हो, नहीं मतलब बतीत कर सकता He wants to get maximum out of his life ओह अपनी जिंदगी चो बद्द तो बद्द प्राप्त करना चाहना भी जिनना हो सके उनना experience लेना चाहना हो जिंदगी तो He says that, ओह ये भी कहना है, he enjoyed and suffers a lot कहना भी उसने enjoy भी बहुत किता, अते suffer भी बहुत जादा किता, दुख भी उसनों बहुत जादा आए Both alone and in the company of his companion मतलब के both, जिरे दुननों ही alone and in the company of his companion मतलब के कल लेनू अते उस देडे companion सीगे उना देनार मतलब एगे चीज़ जाने उसनों दुख enjoy भी उसने बहुत की ते अपने companion देनार और उसने मतलब के सफरा यदा दुख है, ओ भी उसनों बहुत चलने पर कल लेनू भी ते अपने companion जिरे उसने साथी थी के sailor उना देनार दी His sailors respected him a lot यदे उसने sailor सीगे साथी सीगे मला उसनी बहुत यदा respect कर दे सीगे He traveled on both land and the sea उसने मतलब land अते sea दोना जगाते travel कीता सीगा मतलब समुंदर यात्रा भी अते मतलब तर ती दे उपर भी यात्रा बहुत सारी किता सीगा disturbed by strong winds and rains जिसनों की मतलब बहुत ज़्यादा disturb भी किता सीगा उना नो strong winds and rains बहुत ज़्यादा हवा चलनी नेरी या उनिया नेरी तुफान अते rains अते बर्खाने मतलब के जो दो हो यात्रा कर दे सीगे उना रा दे विचे रुकावता भी बहुत आ या तेज हवा चलनी या जा फिर मींकनी या उनिया इस तरह दीज रेंज वर काउजड बाई दा ग्रूप ऑफ सेवन स्टार्स मतलब के जिसनों की हाइडर्स भी कहने ने मतलब के जिड़े एहे तेज हवामा रेंज जिड़ें अन्यासी उस दे रस्टे दे विचे एक किसदे कार ना या सीगा काॉज दा ग्रूप ऑफ सेवन स्टार्स सेवन स्टार ओफ जिसनों अपा हुन भी शब्त सिरी अपना सब्त रिशिय जड़ा के दनने मतलब अपने असमान दे विचे अपन उतारे हुन भी दिख देने शब्त रिशी सब्त तारे हैंदा समू है हो गुरुप है अगे एको थर्ड स्टेंजा ये तुसी लिख लेना है इस दा कॉंटेक्स टाइडा सेम एज प्रीवेस ओही पीछला आपा करांगे अगे एस जड़ा अपना स्टेंजा है इडियो आपा देख लेनिया इन दीज लाइंज यूलेसस डिकलियर्स दैट ही हैज बिकम फेमस परसन फॉर हिज अडवेंचरस मतलब जड़िया उसने सासिक कम सीगे इना ने कारन काने बहुत ज़्यादा परसिद्दो हो चुक कैसीगा He has lived a life of wondering in search of new knowledge मतलब कि असने बहुत ज़्यादा जिद्दगी है जोई सीगी बहुत ज़्यादा नावल ज़्यादा ज़्यादा यह ने यह उपराप्ट किती He has gained much experience in his life अपनी जिद्दगी दा बहुत ज़्यादा experience है यह उसने पराप्त कीता सीगा during his wedges जो दो मतलो यात्रा करदा सी गा he visited several cities और बहुत सारीं cities दे बिच पहुंचिया and studied the lifestyle of different nations मतलो अलग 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 मौसम है अलग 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 मौसम है इस गलदी मतलब उसनो नौल जा यादी हो मिली कुम फिर के he studied about the councils, parlaments and governments of many cities बहुत सारे इस cities अपनी हजयें सी गया उनना दे मतलब कि क्यों थे कनून ने, rules ने, ओ दे बार ही उसने बहुत जादा पढ़िया Whenever he went जोदों भी हो जानदा किते भी मतलब जानदा किसे भी city दे विच He was treated with great respect उसनों बहुत यादा respect मिल दी सी During this period एस period दे मतलब through जोदो हो मतलब जातरा कर रहा सीगा He took part in the Trozen War उसने Trozen War दे विचे हिस्सा लिया He felt the pleasure of fighting in the Trozen War Trozen War दे विचे उसने fight करके मतलब उसनों बहुत बढ़िया महसूस होया In these lines Ulysses says that he is a famous personality only because of all the knowledge and experience that he has gained Famous personality यह बन चुके है सिर्फ एसे करके के जड़ी उसने knowledge प्राप्त कीती है और experience उसने प्राप्त कीती है अपनियां यात्रा माने भी चूँ But knowledge is limitless पर जड़ी knowledge यह लिमेंट लेस है उसने कोई limit नहीं है कि जिन्नी मर्जी प्राप्त करी चलो Ulysses feels that he has not gained much knowledge yet कि उसने हजे तक बहुत जादा नौल जाए जड़ी यह प्राप्त नहीं किती हले भी बहुत कुछ बख की है No matter how much knowledge we gain यह कोई मतल मैटर नहीं कर दा कि आप किन्नी knowledge यह गेन कर दिया It is never complete क्योंकि है कदे भी complete नहीं हों दी Ulysses says that it is wastes of time if you are not gaining knowledge जेकर तुसी knowledge नहीं प्राप्त कर रहे ता समझो wastes of time है time दी बरबादी कर रहे हूं A sword, sword होंदे तलवार, shine if it is used मतलब एक तलवार फिर ही चमकूगी जेकर उसनों use किता जाओगा constantly लगातार Otherwise it gets rusted, rusted होंदे यंग लगना, इसनों यंग लग जोगी Ulysses points out that, Ulysses point out कर दे, एक अलपन दस दे, only act of breathing is not life किना सिर्फ सां लेना ही जड़ी अपनी जिंदगिया हो, नहीं हैगी अप पानू नौल जाए जड़ी, ओ भी प्राप्त कर दे, रहना चाहीं दे अगे, फिफ्थ हेड़ा अपना स्टेंज जाओ देखो, एक उसी लिख लेना है, context हेड़ा is the same as previous, ओही रहेगा, explanationally In these lines, Ulysses tells about the vastness of knowledge as well as the shortness of human life He says that there is no end of knowledge, knowledge दा कोई end नहीं हेगा, even if he could live the length of many lives He would not be able to drink this vast store of knowledge, फिर भी ओहो एस बड़े knowledge दे store नहीं पी सकदा, भी knowledge endless है Ulysses says that he has only one life, उस दे कोई सिर्फ इक ही जिंदगी है, and that also is coming to a close, ओ भी मतलब नेड़े आ रही है Only a few years of short life are left, सिर्फ थोड़े साल ही उस दी जिंदगी दे, बाकी ने to him, मतलब थोड़े साल ही रहेगे उस दी जिंदगी दे But he decides to use every moment of his life, पर उसने ए डिसाइड किता है कि उस जिंदगी दा हर केड़ा moment है, उस दी जिंदगी दा, in gaining more and more knowledge उस दे विच्छो होर ज्यादा, होर ज्यादा knowledge है, जड़ी यहो प्राप्त करेगा Again, next अपना sixth stand जाएडा, इनोट कर लेना, इस दा context, same as previous Explanation देखोईश दी, in these lines, Ulysses says that an astrologer had told him that he would not live for more than three years So, he doesn't want to stay home, तक कर रहे हो, नहीं बिठना चौंदा, He would like to go in persuade of knowledge Ulysses wants to acquire, acquire प्राप्त करना, acquire more knowledge before dying 7th stand जाएडा, इस दा context, ए तुसी stand जाएडा कर सागदे हो, context is the same as previous Explanation देखोईश दी, in these lines, Ulysses says that he is giving his son, Telemax, the authority of rule over his kingdom of Ithaka He believes his son and his intelligence He believes that Telemax will perform his duties with great devotion Ulysses says that his son will move step by step, step by step move करूगा हो, and control the uncivilized people of the country ते यड़े इस country दे, uncivilized लोक ने, जिननानों मतलब इनना जादा कुछ पता नहीं हेगा हाना पड़े लिखे काटने ताँ उननानों step by step करूगा He would control them and use their energies उननानों control करूगा, तो उननानों दी energy यड़े उननानों use करूगा for performing useful and good deeds बदिया useful तरीके दे नादनानों, अते good deeds बदिया कमा दे लिए उननानों दी energy यड़े उननानों वहो use करूगा अगे अठमा इड़ा अपना स्टेंज है इस दा contexted same as previous रहेगा explanation इस दी In these lines, Ulysses says that his son Telemax is a honorable young man of sportless sportless होंदा है, clean मतलो, clean character जेड़ा उस दा बेटा Telemax है, उस नों कहरे है कि बहुत honorable है हो गुनाकारी है, young man, ते clean character है उस दा, बिलकुल साफ हिरदेदा बंदा है हो He is very careful about his duties of life, अपनी जिंदगी दियां, duties दे परती बहुत जारा careful है He is dutiful towards his family members, family members दे परती भी duties ने जड़ियां, उस दियां पूरियां नों होदा हो He will worship his family gods, जड़ियां उस दे family gods ने, देवी देवते ने उनना दी पूजा करूगा And follow the family traditions अते जड़ियां family दिया पर्म परामाने उनना नों follow करूगा चंगी तरह अग्या अपना 9th stange जड़ा Is the context जड़ा, same as previous spellना बाले ही अपने रखने And against the explanation जड़ियां, इस stange जड़ियां पहो देख दियां In these lines, Ulysses admits that, he and his companions have grown old But old age has not decreased their agerness for fresh adventures Even in old age, a person can undertake new adventures Ulysses knows that death will finish their all activities ओ जान दा Ulysses के यड़ी मौत है उनना ये सारी activities ने उनना खत्म कर दूगी Still, they can achieve something honorable before their end comes मतलब फेर भी ओहो, ए चौंदे ने की इस तो पहला की उनना दा end आवे उस तो पहला कुछ activities ने जड़ियां हो honorable ओहो करना Ulysses points out to his companion अपने companion नो points out कर दे हो कहनदा है That they are not ordinary people क्यों हो आम लोक नी है गे ordinary हो आम कहनदे हो आम अपन कहने आम लोक नी है गे They fought with and against gods in the trozen war क्योंकि उनना ने trozen war दे विच देवतियां दे नाल दे देवतियां दे अगेंस्ट उनना ने जंग लड़ी है वार किता है They must do some honorable deeds before they die मतलो उनना मरन तो पहला कुछ honorable कोई बदिया काम मज़े डीड़े deeds ने हो करने जहीं दे ले तो अगे 10th अपना इड़ा 10th है यह तुसे ने लिख लेना है इस दा context आड़ा same as previous ही रहेगा And अगे इस दा explanation है इड़ी ओ आपा देख दियां In these lines Ulysses addresses his sailors अपने इड़े sailors ने उनना अड्रेस कर दा है अगे प्रसंसा कर दे उनना दे उनना दे विच बोल दा है कुछ यह उनना दे समंदर दे विच्छ है He tells them that he wants to go on sailing even beyond the place where the sun sets कहना हो ओद्नू भी दूर यात्रा करना चाहूँ दा है जित्थे समंदर दे विच्छ जेड़ा सूर्ज है हो जाके छिपदा है तुम भी अगे कहा दो जाना चाहूँ दा है जाना चाहूँ दा है He is a girl a girl उत्सुक होना to go for new knowledge नमी knowledge दे लिए जान दे लिए हो पूरा उत्सुक है Up to his last breathe अपने अंत मतलो last saan तक It is possible that strong waves of the sea might be drawn It is possible that they might be drawn by the strong waves of the sea तो तुसी इस तरह लिखने है ठीक है जिस तरह मैं बोल लिया But it is also possible that they might reach the happy paradise यह थे इसर जिए परडाइस कर सकते हो पर यह भी पॉसिबल है कि हो happy paradise दे विच पहुंच जान वेर दे विल मीट दे ग्रेट हीरो एचिल्स जित्थे हो अपने ग्रेट हीरो एचिल्स जाना उसनों मिल जाना अगे लास्ट स्टेंजा देखो इसदा यह लिख लेना है Context same as previous रख लेना है Explanation इसदा In these lines, Ulysses tells his companion that they are not as strong as earlier In youth, they used to shake the heaven and earth However, they are still brave and heroic Only time have made them physically weak But their willpower is strong Therefore, they must make effort to seek and find new knowledge They must not bow before anyone So, this is a point of reference to the context So, if you like, share, comment जरो जल्द हाजर हो मागे अगली वीडियो लेके उधन तक देओ इजाजत Thank you so much